साथियों, आज ये निर्णे लिया गया है कि राज्यों के पास वेक्सिनेशन से जुड़ा जो 25 प्रतिशत काम था उसकी जिम्मेदारी भी भारत सरकार उठाएगी। ये व्यवस्ता आने वाले दो सप्ता में लागू की जाएगी। इन दो सप्ता में केंद्रव और राज्य सरकारे मिलकर नई गैड्लेंज के अनुसार आवश्यक तैयारी कर लेगी। संयोग है कि दो सप्ता बाद 21 जून को ही अंतराश्य योग दिवस भी हैं। 21 जून सोमवार से देश के हर राज में अठारा वर्ष से उपर की उम्र के सभी नागरिकों के लिए भारत सरकार राज्यों को मुप्त वैक्सिन मुहया कराएगी। वैक्सिन निर्माताओं से कुल वैक्सिन उत्पादन का 75 प्रतिशत हिस्सा भारत सरकार खुद ही खरीद कर राज्य सरकारों को मुप्त देगी। यानि देश की किसी भी राज्य सरकार को वैक्सिन पर कुछ भी खर्च नहीं करना होगा। अब तक देश के करोडों लोगों को मुप्त वैक्सिन मिली हैं। अब अठारा वर्ष की आउ के लोग भी इसमें जुड जाएंगे। सभी देश वाच्चों के लिए भारत सरकार ही मुप्त वैक्सिन उपलब्त करवाएगी। गरीब हो, निम्न मद्यमबर्ग हो, मद्यमबर्ग हो या फिर उच्चवर्ग। भारत सरकार की अभ्यान में मुप्त वैक्सिन ही लगाई जाएगी। हाँ, जो व्यक्ति मुप्त में वैक्सिन नहीं लगवाना चाहतें, प्राइवेट अस्पताल में वैक्सिन लगवाना चाहते हैं, उनका भी ध्यान रखा गया है। देश में बन रही वैक्सिन में से पचीस प्रतिशत प्राइवेट सेक्टर के अस्पताल सीधे ले पाएं ये व्यवस्ता जारी रहेगी प्राइवेट अस्पताल वैक्सिन की निर्धारित कीमत के उपरांत एक डोज पर अधिक्तम एक सो पचास रुप्ये ही सर्विस ले सकेंगे इसकी निगरानी करने का काम राज्य सरकारों के पास ही रहेगा